दोस्तों इन्फिनिक्स ने कई सारे रीजन्स में अपनी Infinix Zero X series of smartphones को लॉन्च कर दिया है। इस स्मार्टफोन सीरीज में आपको तीन स्मार्टफोन देखने को मिलते हैं, Infinix Zero X, Infinix Zero X Pro and Infinix Zero X Neo। And दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे Infinix Zero X Pro smartphone के बारे में। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, इस स्मार्टफोन के इंडियन प्राइस के बारे में एंड इस स्मार्टफोन के इंडियन लॉन्च डेट के बारे में। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो में बने रहेगा एंड तक। चलिए शुरू करते हैं। बात करें इस स्मार्टफोन के डिजाइन की, तो दोस्तों यहाँ पे आपको काफी अच्छा डिजाइन देखने को मिलता है, काफी एक नया डिजाइन देखने को मिलता है। पीछे के साइड यहाँ पे आपको रेक्टेंगुलर कैमरा मॉड्यूल देखने को मिलता है, जिसमें कि आपको तीन कैमरास देखने को मिलेंगे, LED flash देखने को मिलेगी। नीचे की साइड यहाँ पे आपको इन्फिनिक्स की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी एंड फ्रंट साइड में यहाँ पे आपको सेंटर पंच होल डिस्प्ले देखने को मिलेगी। एंड दोस्तों 7.8 mm ये स्मार्टफोन थिक होगा। बात करें इस स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी की, तो यहाँ पे आपको ग्लास का बैक देखने को मिलेगा, ग्लास फ्रंट होगी एंड दोस्तों प्लास्टिक का फ्रेम होगा। तो ओवरऑल काफी अच्छी खासी बिल्ड क्वालिटी आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेगी। बात करें डिस्प्ले की, तो यहाँ पे आपको 6.67 इंच की फुल HD+ AMOLED display देखने को मिलेगी, साथ ही साथ 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा, 240 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट होगा एंड दोस्तों 700 निट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिलेगी। एंड दोस्तों iQOO 7 smartphone की तरह इस स्मार्टफोन में आपको इंटेलिजेंट डिस्प्ले चिप भी देखने को मिलेगी। तो डिस्प्ले के मामले में भी काफी तगड़ा स्मार्टफोन होने वाला है स्मार्टफोन। बात करें कैमरास की, तो यहाँ पर आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जिसमें कि 108 मेगापिक्सल का होगा मेन कैमरा, जिसमें आपको OIS का सपोर्ट देखने को मिलेगा। एंड दोस्तों 8 मेगापिक्सल का पेरिस्कोप लेंस भी आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेगा with OIS support and 5x optical zoom and 60x hybrid zoom भी आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेगा। एंड दोस्तों 8 मेगापिक्सल का एक और अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस भी आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेगा। एंड दोस्तों आप 4K video record कर पाएंगे 30 FPS पे। बात करें सेल्फीज की, तो यहाँ पे आपको 16 मेगापिक्सल का centrally align single punch hole selfie camera इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेगा। बात करें परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पे आपको मीडियाटेक का Helio G95 processor देखने को मिलेगा। दोस्तों ये थोड़ा डिसअपॉइंटिंग डिसीजन है इन्फिनिक्स की तरफ से। यहाँ पे इन्फिनिक्स को थोड़ा अच्छा प्रोसेसर देना चाहिए था, लेकिन फिर भी ठीक ठाक प्रोसेसर यहाँ पे आपको मिलेगा। एंड दोस्तों यहाँ पे आपको 8 GB LPDDR4X RAM देखने को मिलती है एंड 128 GB/256 GB UFS 2.2 storage आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलता है। एंड दोस्तों यहाँ पे आपको 3 GB extended RAM भी देखने को मिलती है, यानी कि आप 3 GB RAM को बढ़ा पाएंगे अपने स्मार्टफोन में वर्चुअली। एंड बात करें बैटरी की, तो यहाँ पर आपको 4500 mAh की बैटरी देखने को मिलती है। एंड दोस्तों 45 वाट की फास्ट चार्जिंग भी आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेगी। तो काफी अच्छा आपको कॉम्बिनेशन देखने को मिलता है, बैटरी भी आइडियल साइज की है एंड दोस्तों फास्ट चार्जिंग भी आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलती है। बात करें मल्टीमीडिया की, तो यहाँ पर आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर्स देखने को मिलेंगे, तो काफी अच्छा एक मल्टीमीडिया यहाँ पे आपको एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। बात करें ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो यहाँ पर आपको XOS 7.6 देखने को मिलेगा, जो कि एंड्रॉइड 11 पर बेस्ड होगा। दोस्तों एक कस्टम स्किन है XOS 7.6 Infinix की तरफ से। यहाँ पर आपको एड्स देखने को मिलेंगे, ब्लोटवेयर देखने को मिलेंगे एंड कस्टमाइज कर पाएंगे आप अपने स्मार्टफोन को मोर एक्यूरेटली। बात करें कनेक्टिविटी की, तो यहाँ पे आपको डुअल 4G volt देखने को मिलेगा, डुअल बैंड वाईफाई होगा, ब्लूटूथ 5.1 होगा एंड दोस्तों GPS का भी सपोर्ट आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेगा। बात करें सिक्योरिटी की तो यहाँ पे आपको फेस अनलॉक के साथ इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेगा। बात करें पोर्ट्स एंड बटन्स की तो यहाँ पर आपको 3.5 mm हेडफोन जैक देखने को मिलेगा, USB Type-C charging port देखने को मिलेगा, पावर ऑन बटन होगा एंड दोस्तों वॉल्यूम रॉकर बटन भी आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेगा। बात करें इस स्मार्टफोन के इंडियन प्राइस की तो दोस्तों इंडिया में स्मार्टफोन आपको 18,000 रुपए के आसपास के प्राइस में देखने को मिल सकता है। बात करें इस स्मार्टफोन की लॉन्च डेट की तो दोस्तों ये स्मार्टफोन या तो सितंबर एंड तक इंडिया में लॉन्च हो सकता है या फिर ये स्मार्टफोन अक्टूबर के स्टार्टिंग में इंडिया में लॉन्च हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, यही थी कुछ बातें जो मैं आपको INFINIX ZERO X PRO smartphone के बारे में बताना चाहता था। आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।